नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम। प्यारे दोस्तों, शिफ्ट वन आज 6 मार्च है, 6 मार्च की शिफ्ट वन रिव्यू तो काफ़ी पहले ही मेरे को पता चल गई, लेकिन वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया, माफ़ी चाहूँगा। बिल्कुल सेम पैटर्न, एकदम सेम, कुछ भी डिफरेंस नहीं। वही जनगणना का प्रश्न, वही संविधान के प्रश्न। हाँ, एक चीज़ थोड़ी सी आज चेंज मिली और वो चेंज चीज़ थी कि आज आर्टिकल बहुत ज़्यादा नहीं पूछे गए, इक्का दुक्का आर्टिकल पूछा गया। सबसे महत्वपूर्ण बात है कि मैंने कहा था जो बेसिक नॉलेज और एक आर्टिकल वन से लेके 51 ए तक, ये अगर आपने याद कर लिया तो संविधान में आपका प्रश्न मुश्किल ही छूटेगा। वही नृत्य वाले प्रश्न, वही साहित्य से प्रश्न, सेम जीके, वही एंशियंट इंडिया के मौर्य काल के, गुप्त काल के इक्का इक्का दुक्का प्रश्न, आधुनिक भारत से वही सिंपल प्रश्न गांधी जी के इर्द गिर्द वाले, मतलब सेम पैटर्न। अच्छा, मैं दूसरे विषयों की बात क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि आपको पहले बता चुका हूं, रीजनिंग बहुत मतलब इजी आ रही है, मैथ्स बहुत इजी आ रहा है, हिंदी की तो खैर बात ही क्या करें, हिंदी तो इजी ही होगी, हर शिफ्ट की इजी है, तो वही हिंदी इसमें भी है। तो सबसे मेन रोल कौन प्ले कर रहा है? सबसे मेन रोल प्ले कर रही है जीके। आज कुछ बच्चों ने कहा सर जीके बहुत सरल आई, वहीं साथ ही पीछे से दो बच्चों ने यह भी बोला कि भाई इतनी भी सरल नहीं थी, सात से आठ प्रश्न हो पाए, उसके बाद प्रश्न नहीं हो पाए, उसके बाद तो कई देखो एक साइकोलॉजी है, ह्यूमन साइकोलॉजी इसको कहते हैं, कि जब हम प्रश्न करते हैं तो हमको पता है एक बट्टे आठ की नेगेटिव मार्किंग है, यानी बहुत कम नेगेटिव मार्किंग है। जब भैया बहुत कम नंबर कट रहे हैं तो आदमी पूरे प्रश्न करता है। आपको पर्सनल एक्सपीरियंस बता रहा हूं, कभी आप स्वयं भी आजमाना, आपने आजमाया भी होगा कि जब आप एग्जाम देने जाते हैं और आपको कोई प्रश्न नहीं आ रहा होता, लेकिन आप निशान पूरे पर लगा देते हैं अस्सी के अस्सी पर, तो भी आपको ऐसा लगता है पेपर बहुत सरल था, पूरे प्रश्न कर दिए। यही साइकोलॉजी बच्चों की अभी वहां काम कर रही है। पेपर इजी आ रहा है, इसमें कोई दो राय नहीं है, शक नहीं है, there is no doubt in it. लेकिन फिर भी जीके के प्रश्न उस लेवल पर है कि जिसने जीके अच्छी करी है वो 130 प्लस जाएगा, जिसने जीके नहीं करी है वो अभी भी 130 के नीचे ही रहेगा। यह बात सत्य है, शत प्रतिशत। अच्छा, फिजिकल की कट ऑफ के बारे में बहुत बच्चे पूछ रहे हैं कि सर फिजिकल की कट ऑफ कितनी चली जाएगी, तो भाई हाँ, उस लेवल पर नहीं जाएगी जिस लेवल पर आप सोचते हैं कि भाई 100 चली जाए, 102 चली जाए, 99 चली जाए, कुछ की जाए, कुछ स्टेट्स की। लेकिन अमूमन जब हम ओवरऑल बात करते हैं तो बड़े स्टेट्स की बात करते हैं जहां पर कट ऑफ अमूमन ज्यादा जाती है, जैसे राजस्थान हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, हरियाणा हो गया, ये वाले जो इलाके हैं यहाँ पर कट ऑफ मैक्सिमम ही रहती है। दूसरी बात कि इन वाले इलाकों में जब कट ऑफ थोड़ी ज्यादा रहेगी तो कितनी ज्यादा रहेगी, तो लगभग 122 से 123 मार्क्स मिनिमम कट ऑफ रह सकती है। किसकी? आ, फिजिकल के लिए 122 से 123 मिनिमम कट ऑफ रहेगी। जनरल कैटेगरी की बता रहा हूं भाई, अदर की तो थोड़ी नीचे रहेगी और, लेकिन जनरल की एक 122 टू 123 फिजिकल की रह सकती है। इस बात को लिख लीजिएगा, क्योंकि पेपर हल्का है, ऊपर से नेगेटिव मार्किंग भी कम हो गई है। लेकिन अब हल्के का मतलब 150 नहीं है, है ना, 150 नहीं है, 122 123 फिजिकल की जाएगी और 130 135 के आसपास ही फाइनल पर अटकेगी। ठीक है, चलिए, जय हिंद, वंदे मातरम।